India. Jai Ma Janki. And as is the norm, good evening to my friends in Central and South America. My good wishes to all my friends all over the world. जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं अपने दिल्ली के स्टूडियो में हूँ। पिछली बार मैं मुंबई में था और इस वजह से मैं स्टूडियो से आपके सामने मुखातिब नहीं था। I was not able to use this new setup that I have. पहली बार जब मैं यहाँ आया था तो मैंने आप लोगों से ये कहा था कि मेरे बेटे ने सेट किया है। हकीकत ये है कि ये सिर्फ मेरे बेटे ने नहीं बल्कि मेरी पुत्रवधू, and she is the shining star of the family. चेहरे पे आप खुशी देख रहे होंगे जैसे ही मेरी पुत्रवधू की चर्चा होती है। जब एक पॉजिटिव एनर्जी किसी भी सिस्टम में इंक्लूड होता है तो क्या चेंजेज आते हैं उसका सबसे बड़ा उदाहरण, और मैं भगवान से और आप सबसे प्रार्थना करता हूं कि आशीर्वाद दें, तो इसमें सबसे बड़ा योगदान मेरी बहू का है। तकरीबन 12 से 14 घंटे लगाए और तब जाके ये सेटअप हुआ। कल रात उन्होंने उस चर्चा कर दी कि पापा आपने तो मनी का नाम लिया, मेरा तो नाम ही नहीं लिया। मजाक में ही कहा था, लेकिन मुझे फील हुआ कि वाकई ज़्यादा रोल तो उसका था, इंस्पिरेशन तो वो थी कि पापा के लिए स्टूडियो सेट करते हैं। चलिए, तो इसी पॉजिटिव नोट पे आज की शुरुआत करते हैं। और टॉपिक जैसा कि आप देख रहे हैं, आप ऊपर आ रहा है, can India regain its Vedic civilization. आखिर ये टॉपिक क्यों और कैसे मन में आया और क्यों मैं इसकी चर्चा कर रहा हूँ। कहानी की शुरुआत होती है 2008 ईस्वी से। 2008 ईस्वी में I was out and out a businessman, या जो कुछ भी छोटा मोटा मेरा काम था मैं उसी में लगा हुआ था। और उसी दरमियान मुझे जर्मनी जाने का मौका मिला। जर्मनी में <clears throat> एक घटना घट गई है हमारे साथ। एक जगह का नाम है वॉल्सबर्ग। ये आ, जर्मनी से जब आप आगे निकलते हैं तो बेल्जियम, और बेल्जियम के बाद आप नीदरलैंड्स जाते हैं। तो मुझे दरअसल वापस जाना था एम्स्टर्डम, यानी कि हॉलैंड। तो वहाँ से मैंने ट्रेन ली थी और ये वॉल्सबर्ग में आके अनफॉर्चुनेटली जो ट्रेन मुझे चेंज करना था वो ट्रेन लेट हो गई, यानी कि फ्रैंकफर्ट से जो ट्रेन आई थी वो लेट हो गई। और जो वॉल्सबर्ग से जो एम्स्टर्डम के लिए ट्रेन जा रही थी वो ट्रेन चली गई। रात का वक्त था। तो वहाँ जो प्लेटफॉर्म अपने यहाँ, जैसे वो आप रेलवे स्टेशन पे जाते हैं और वो टिकट खिड़कियाँ होती हैं, वो जो वहाँ था वो प्लेटफॉर्म के नीचे था, यानी जहाँ ट्रेन आती है तो वो सारा नीचे ऑफिस था उसके, तो यानी कि आपको सीढ़ी से नीचे जाना है। तो जब मैं नीचे गया, नीचे जाने के बाद मैंने देखा कि बस एक काउंटर पे था, मैंने किसी को पूछा उसे, चूँकि वो इंग्लिश उतना नहीं समझ पा रहा था, जर्मन वाली, तो मैं कह रहा था कि देखिए मेरी ट्रेन छूट गई है और मैं क्या करूं। तो वो was kind of least bothered, you know, अपने यहाँ जैसे सरकारी कर्मचारी होते हैं पूरी दुनिया में ऐसे ही होते हैं सच पूछे तो, बल्कि किसी किसी देश में तो और ज़्यादा खराब। फिर क्या हुआ कि कुछ मुस्लिम लोगों का एकदम से झुंड आया स्टेशन के पास। जैसे कि आप आमतौर पे आप देखा जा देखा जाता है कि किसी भी स्टेशन एयरपोर्ट पे आप देखते होंगे कि जैसे बसें उतरती हैं एकदम से पचास सौ लोगों का झूम उतरता है एकदम से। तो उस तरह के लोग आए और वो लोग दिख रहा था कि सब दारू पी के टुन था, गाली गलौज, आपस में मारपीट और सारा हा हा हो हो। और एकदम से किसी की नज़र पड़ गई कि इस पूरे के पूरे, जैसे कि आप आते हैं ना, आप मान लीजिए टिकट खिड़की पे आए हैं किसी भी बड़े रेलवे स्टेशन पे, और आप देख लें कि उस पूरे के पूरे अहाते में सिर्फ एक आदमी है। तो किसी ने इशारा किया मेरी तरफ और मैं थोड़ा पजल टाइप देख रहा था कि ये क्या हो रहा है। उसमें से चार पांच मेरे पास आ गए और पूछने लगे कि you are from ये वो, तो स्क्रीन से तो पता ही चल ही जाता है कि मैं एशियन हूँ, इंडिया के बारे में थोड़ा कंफ्यूजन होता है, तो वैसे पकड़ लिया उन्होंने कि आर यू इंडियन? मैंने कहा यस I am Indian. उसमें से एक ने कहा कि आर यू हिंदू? मैंने कहा यस I am Hindu. अच्छा, वो वहां से हल्ला किया, हिंदी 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 चिल्लाना शुरू किया। मेरा भाग्य देखिए या शायद किस्मत की बात होती है, और कहीं ना कहीं मैं आज आजीविक की चर्चा करने जा रहा हूं इसी वजह से कर रहा हूं, क्योंकि ये एहसास मैंने अपने जीवन में बहुत ज्यादा किया है। कहां से एक इंडियन स्टूडेंट एकदम से अवतरित हुआ, कह लीजिए कि वो टैक्सी से उतरा और टैक्सी से उतर के सीधा मेरे पास आया। उसने वो जुहूम को देखा, चार पांच लड़कों को मेरे पास खड़ा देखा और ये समझ गया कि ये बाहरी है। वो सीधा मुझे कहता है कि लिसन जस्ट गो अपस्टेयर्स, जहां पे वो प्लेटफॉर्म पे जहां ट्रेनें आती हैं। तो वो एकदम से मेरा हाथ पकड़ के वो एकदम से ले गया। तो वो जो तीन चार लड़के खड़े थे ना, तो वो जब तक बाकी लोगों को बुलाते, अब क्या करते क्या नहीं करते मुझे पता नहीं, लेकिन वो बस हक्के बक्के रह गए कि एकदम से झटके में सब कुछ हुआ। उसने सीधा मेरा हाथ पकड़ा, मैंने कहा चलिए ऊपर चलिए। अब जब मैं ऊपर गया तो मैंने कहा ये क्या हो रहा था, ये क्या बदमाशी थी, ये क्यों बदतमीजी कर रहे थे? तो उन्होंने कहा कि आप बच गए। मैंने कहा ये क्या? मैंने कहा ये जो पूरा इलाका है ये पूरे मुस्लिम का इलाका है और यहाँ पे ये लोग बहुत ज्यादा बदमाशी करते हैं और जो सर गवर्नमेंट है यहाँ पे, वो गवर्नमेंट भी इनके ऊपर कोई एक्शन नहीं लेती। मैंने कहा क्या है भाई, 2008 ईस्वी की बात कर रहा हूं, अभी जर्मनी में कर्फ्यू लगा है और ये सीरियन शरणार्थी वगैरह जो बाद में आए हैं उनके खिलाफ ये एक्शन ले रहे हैं। मैं तब की बात कर रहा हूं जब ये 2008 में ऐसी कोई बात नहीं थी और उस समय में जो मुस्लिम आबादी वहां पे वहां पे थी वो इस तरह से अपना वर्चस्व दिखा रही थी। और हिंदू शब्द सुन के जिस तरह से उस लड़के ने आवाज लगाई, और मुझे ऐसा लगा कि वो क्राउड को बुला रहा था। तो मैं तो मानता हूँ कि शायद भगवान ने मुझे उस दिन बचा लिया। खैर, अब ऐसा हुआ, उसने कहा कि आप ऐसा है कि यहाँ पे आप नहीं रुकिए, आपको हो सकता है कि टारगेट किया जाए। तो एक ट्रेन वापस जा रही थी, फिर मैं फ्रैंकफर्ट से आया था तो फिर से फ्रैंकफर्ट के लिए। तो मैं ट्रेन में बैठ गया तो वॉल्सबर्ग से मैं फिर से फ्रैंकफर्ट उसी के साथ निकल गया और हमारी ट्रेन में बातें होती रही। फ्रैंकफर्ट आने के बाद पता नहीं मेरे दिमाग में क्या हुआ कि यार अभी मेरे पास समय है, मेरा जो रिटर्न टिकट था एम्स्टर्डम का, वो बहुत बात का था। एम्स्टर्डम में मुझे चार पाँच दिन और बिताना था और मेरे वहाँ बहुत साथी जो सूरीनाम के साथी हैं, जो सूरीनामी हैं बेसिकली, आपको पता है कि सूरीनाम डच गयाना बोलते थे उसको, तो वहाँ बहुत सारे डच हैं और उन सबका घर तकरीबन एम्स्टर्डम में, रोटरडम में, डेनहॉग, ये सारे इन सब जगहों पे है इनका। पता नहीं मन में क्या आया, मैंने कहा कि चलो एक बड़ा ही पॉपुलर गाना है, आप सभी जानते ही हैं, दो लफ्जों की है ये कहानी अमिताभ बच्चन की। तो उस दिन पता नहीं दिमाग में वही गाना घूम रहा था। मैंने कहा ऐसा करते हैं, चलते हैं इटली। मैं थोड़ा सा मस्त टाइप का आदमी हूँ, आप लोगों भी जो भी मुझे जानते हैं उनको पता ही है कि मन मौजी टाइप आदमी हूँ, जो मन में आया कर दिया। तो मैंने कहा ऐसा करते हैं, वेनिस चलते हैं। तो वहाँ से मैंने पता किया, तो ट्रेन देखिए यूरोप में आप जब जाएँ तो ट्रेन की सर्विस बड़ी अच्छी है वहाँ पे और बड़ा मज़ा भी आता है, आप पूरा एक तरह से देख भी लेते हैं। तो मैंने एक ट्रेन लिया, वो मल्टी कंट्री का, फाइव कंट्री का, मैंने उसमें स्टाम्प लगा के तीन चार दिन का करवा के मैं मैंने ट्रेन ली। अब ये फ्रैंकफर्ट से ट्रेन चली, तो जो अपने यहाँ जैसे सेकंड एसी थर्ड एसी होता है ना, तो वहाँ भी अलग अलग हैं। तो वो कूप जो होता है उसमें दो, सिर्फ दो लोगों का भी होता है, सिंगल कूप भी होता है, चार का भी होता है, छः का भी होता है। तो चार वाला मैंने लिया था, तो चार में हम लोग तीन बैठे थे, एक साइड मैं था और दूसरे साइड में दो बुजुर्ग बैठे हुए थे, काफ़ी बूढ़े, मस्ट भी एटी फाइव प्लस, एट्टी से ऊपर के तो थे ही थे। अच्छा, उसमें जो बूढ़ा आदमी था वो बड़ा खतरनाक, एक तो एकदम बूढ़ा सफ़ेद जो होते हैं, होते ही हैं जर्मन, उनका जो भौं वगैरह था बहुत बड़ा बड़ा, अभी मुझे याद आ रहा है, बल्कि सिहरन सी हो जाती है उसके चेहरे को याद करके। और उसकी बीवी उसको बड़ा प्यार कर रही थी, वो दोनों एक दूसरे को जो खिलाते रहते हैं, वो आप देखेंगे जब यूरोप वगैरह में जाएंगे तो बड़ा अच्छा है वो सबका, उनका जो चुमा चामी सब चलता रहता है पब्लिकली, कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पे। तो ये दोनों बुढ़ा बुढ़िया आपस में बड़ा प्यार कर रहे थे। बीच में मेरी इच्छा भी हुई कि मैं इनसे थोड़ा सा वार्तालाप करूँ, या जानूँ कौन है क्या है, लेकिन उन्होंने मुझे ऐसा कुछ भी कोई ढील नहीं दिया बात करने का। मैंने कहा चलो ठीक है यार। फिर मैंने, मेरे पास उस समय आयन रैंड, और मैं आयन रैंड को बहुत बार पढ़ चुका हूँ, आप लोग जो भी जानते हैं, फाउंटेन हेड वगैरह, एटलस श्रग, ये सब, तो उसका मैं पूरा सीरीज़ ख़त्म कर रहा था उस समय। तो मेरे पास तीन चार किताबें थी आयन रैंड की, और मैं उसमें से मैंने एक निकाली और मैं मैंने पढ़ना शुरू कर दिया लेट के अपना। अच्छा, वो आयन रैंड देखने के बाद वो थोड़ा सा इंटरेस्टेड हुआ। अब अब मैं उसमें इंटरेस्टेड नहीं था क्योंकि मैं अपनी किताब में डूब चुका था।
थोड़ी देर बाद जब मौका उसको मिला तो उसने मुझसे चर्चा शुरू की और मैंने उसे पूछा कहाँ से हो, तो उसने कहा I am from East Germany. East, आप, आप जानते होंगे जर्मनी पहले जो नया तबका है उसको नहीं पता है, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जर्मनी को दो भाग में तोड़ दिया गया था, ईस्ट जर्मनी और वेस्ट जर्मनी। ईस्ट जर्मन जो था वो सोवियत संघ के प्रभाव में था और वेस्ट जर्मनी ऑफकोर्स जो है वो वेस्टर्न पावर के प्रभाव में था। वेस्ट जर्मनी काफ़ी डेवलप कर चुका था, ईस्ट जर्मनी कंपेरेटिवली कम डेवलप था। फिर जो ये बर्लिन बर्लिन वॉल टूटा एटी नाइन नाइन्टी में, तो फिर ये दोनों एक हो गए। सॉरी सॉरी बेटू कोई है तो जरा पंखा बंद कर देते। अब ये हुआ क्या कि भाई साहब वो जो बूढ़े आदमी थे उन्होंने बात शुरुआत की, उसने कहा you are from, मैंने कहा इंडिया, तो एकदम से ये हो गया। अच्छा, उसको ये पता चल गया था कि मैं इंडिया से हूँ। उसने मुझे कहा कि you are Hindu. अच्छा, तुरंत मेरी घटना उधर घटी हुई थी कि are you Hindu, तो मैं डर गया कि ये बुढ़वा मेरे साथ खुराफात ना करे हिंदू के नाम पे। तो मुझे समझ में आ रहा है कि उसने इसलिए हिंदू कहा था क्योंकि सोने से पहले मैंने अपना जो शर्ट चेंज किया था तो उसने मेरा जनेऊ जरूर देख लिया होगा, जो मैं मानता हूं क्योंकि वो हिंदू का जानकार था, सनातन धर्म का जानकार था। चर्चा के दरमियान मैं चूंकि काफी देर बात हुई और वो म्यूनिख स्टेशन जब आया जर्मनी में तो वो म्यूनिख पे वो उतर गया। लेकिन उससे पहले जो बातें हुई उसकी मोटी मोटी बातें मैं कर देता हूं। उसने एक बात बड़ी अजीब सी की, मैंने उससे बातों बातों में ही पूछ लिया। ये तो मुझे पता चल गया था, वो बोलना नहीं चाह रहा था। जर्मनी में देखिए हिटलर का नाम कोई नहीं लेता है, नाजी का नाम कोई नहीं लेता है पूरे जर्मनी में, बल्कि शायद वहां पे कुछ क्राइम वगैरह भी है, वो एग्जैक्ट मुझे पता नहीं है, लेकिन वो बोलते कुछ नहीं है। लेकिन एक चीज तो मुझे अंदाजा लग गया कि इसका कोई ना कोई संबंध सेकंड वर्ल्ड वॉर से है। तो जब मैंने उसको चर्चा की, और मैं भी थोड़ा खुराफाती हुई, दिमाग में कुछ ना कुछ आता ही रहता है, तो मैंने कहा कि have you heard about Subhash Chandra Bose? और उसने बड़े ही अफर्मेटिव, बड़े ही कॉन्फिडेंस से कहा यस। तो जब सुभाष चंद्र बोस के बारे में उस जर्मन ने मुझसे यस कहा, तब जाके मेरा दिमाग घुमा कि समथिंग is there, क्योंकि मुझे कुछ अंदाजा तो लग गया था जिस तरह से उसने मुझे हिंदू और ये कल्चर, थोड़ी बहुत बातें तो मेरी चल शुरू हो गई थी उस समय तक। उतरते उतरते कभी और मौका मिलेगा तो उस डिटेल में जाऊंगा, क्योंकि आज समय पहले ही खराब हो चुका है, थोड़ा लेट आया हूं मैं, हम क्षमा भी चाहता हूं मैं इस बात को लेकर कि I am late. वो थोड़ी टेक्निकल आप देख रहे हैं कि स्टूडियो में चूंकि मैं बैठा हूं तो उसके सेटिंग में थोड़ा सा इशू हो गया। उतरते उतरते उसने कहा कि gentleman, if you think that Second World War was for imperialism और Germany was defeated, Japan was defeated, Italy was defeated, you are wrong.
It was your Sanatan Dharma who lost the war and who lost any sign of survival. आप लोग जो मुझे देखते हैं कि मैं थोड़ा सा कट्टरवादी हूं अपने सनातन हिंदू, अच्छा उस समय मेरा इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं, मैं आपको बता दूं। और उस समय जब ये बातें हुई थी तो मैंने उसको with a pinch of salt लिया था। ये तो हाल के दिनों में जब मुझे अपने मुस्लिम मित्रों से धोखा मिला, जहां मैंने इन्वेस्ट किया वहां धोखा मिला, और तब जाके पता चला कि इनके तो डीएनए में घुसा हुआ है कि एक तो सबसे पहले जो मुस्लिम नहीं है उसको वो ये काफिर मानते हैं, जो मुस्लिम नहीं है उसको ये बस ठगना जानते हैं, उससे लेना जानते हैं, उसको लूटना जानते हैं, उसको बेवकूफ़ बनाना जानते हैं। और इस वजह से और कहीं ना कहीं ये जो थिंकिंग है, जो ये अप्रोच है, और जब मैं कजाकिस्तान में गया और हमारे एक मुस्लिम मित्र ने तो एक मौलाना को बुला लिया, चूंकि मैं उनसे बहुत क्लोज था तो उसको लगा कि इसको तो कन्वर्ट करवा देते हैं। मैं प्लेन से आ रहा था जब ये लंदन से दुबई का फ्लाइट था और उसमें कुछ पाकिस्तानी और ये कुछ और मुस्लिम देश वाले थे और मैं उस बीच में फटा था, तो वहाँ पे उन्होंने शुरुआत कर दी थी कि ये दुनिया किसने बनाई, क्या बनाई। तो इन लोगों को तो एक मौका दे दो और उनको एक हिंट दे दो कि आप थोड़े से वनरेबल हो, आप कन्वर्ट हो सकते हो, तो ये पागल हो जाते हैं। आप किसी भी मुस्लिम को मजाक में या उसको बेवकूफ़ बनाने के लिए कह दो कि इस्लाम बहुत अच्छा है, मैं तो इस्लाम धर्म करवाना चाहता हूं, आप देखना वो पागल हो जाएगा, वो उसको लगेगा कि इसको जल्दी से कन्वर्ट करो, क्योंकि ये उनको बताया गया है बचपन से कि उनकी सबसे बड़ी जिम्मेवारी इस्लाम का विस्तार है। और जब ये सब मुझे ज्ञान हुआ हाल के दिनों में, बहुत ही नुकसान करने के बाद, तब जाके अब मैं उन पुरानी बातों को याद कर रहा हूं। ये जो कहानी मैंने आपको जर्मनी की सुनाई है, वो जर्मनी की कहानी अब के परिप्रेक्ष्य में, अब पढ़ लिख के, अब थोड़ी सी समझदारी आने के बाद अब मुझे पता चल रहा है कि 2008 में उस बुजुर्ग ने मुझे क्या कहा था। और उसने यही कहा था कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में न जर्मनी हारा, न इटली हारा, न जापान हारा। जो अभी के परिप्रेक्ष्य में आप देख लीजिए, जापान अभी भी थर्ड इकोनॉमी है, जर्मनी फोर्थ इकोनॉमी है, इटली डेवलप्ड कंट्री है, जी सेवन का पार्ट है। हारा तो सनातन हारा। पता है क्यों? ये जो स्वस्तिक है था ना हिटलर का, वो अपने ग्रंथों से लिया हुआ था, हिंदुइज्म सनातन से लिया हुआ था।
ब्रिटिश ने भले ही हमारे ऊपर राज किया, लेकिन हमारे ग्रंथों का अध्ययन, हमारे वेद उपनिषद का सबसे ज़्यादा अध्ययन जर्मनों ने किया। और तब जाकर उन्होंने देखा कि यदि इस पूरी दुनिया में एक स्थायित्व है, इस दुनिया को यदि कोई शांति दे सकता है, इस दुनिया में यदि तारतम्य बैठाना है, तो सनातन एक और एकमात्र सूत्र है जो इस चीज को कर सकता है। और इसीलिए आज का टॉपिक है can India regain its Vedic civilization glory. चलिए इस कथा का अंत इस तरह करता हूं कि जब मैं वेनिस पहुंचा तो वेनिस पहुंचने के बाद उस जमाने में वो इंटरनेशनल कॉल्स होते थे आपको 2008 में, तो बड़ा बड़ा महंगा होता था वैसे। जब वहाँ जाके एक एक मिनट का उस समय में एक सौ अस्सी रुपये और लगता था। मैंने तो भी हिम्मत की, मैं छोटे भाई से बड़ा क्लोज, तो अभी जो आई है हमारा, मैंने क्या किया, फ़ोन लगाया उसको, और इंटरनेशनल कॉल तो मैं ले ही लेता था, तो आ, मैंने उसको फ़ोन लगाया और एकदम से मैंने गाना शुरू कर दिया, दो लफ्जों की है <laughs> दिल की कहानी, या है मोहब्बत या है जवानी। अब ये मैंने गाना गाया और देखिए लड़का इतना तेज, मेरा भाई इतना तेज, पट से कहते हैं भैया आप वेनिस में हो क्या? ये छोटा भाई मेरा। तो जैसे ही मैंने उसको बस, मैंने हेलो हाय कुछ नहीं कहा, मैंने ये गाना दो लाइन गाया और मेरा भाई उधर से कहता आप वेनिस में हो क्या? मैंने कहा अरे वाह क्या पकड़ लिया तूने। खैर तो वहां तो पटाक्षेप होता है उस कहानी का, लेकिन आज के टॉपिक की जो शुरुआत है वो इस तरह से है कि मैं एक कभी यूट्यूब देख रहा था और उस यूट्यूब में एक लाइन आया, unlimited tolerance means end of tolerance. फिर से मैं रिपीट करता हूं, unlimited tolerance means end of tolerance, intolerant will take lead and finish tolerant people. ये इन्होंने मोदी जी के संदर्भ में कहा था। जो भी मैं यूट्यूब चैनल देख रहा था तो उन्होंने मोदी जी के इसमें और ममता बनर्जी जो अभी वेस्ट बंगाल में हो रहा है तो उसके संदर्भ में कहा था कि मोदी जी जो ये इनफाइनाइट टॉलरेंस दिखा रहे हैं, तो जो अनलिमिटेड टॉलरेंस यदि आप दिखाते हैं, इसका मतलब है कि जो आपकी जो क्षमता है वही समाप्त हो जाएगी, क्योंकि जो टॉलरेंट पीपल हैं, इनटॉलरेंट पीपल यानी जिनमें टॉलरेंस नहीं है, मोटा मोटी मुस्लिम, इस्लामिक, ये इस टॉलरेंस यानी कि सनातन को समाप्त कर देंगे। तो यदि आप ज्यादा टॉलरेंट पीपल बने तो आपकी बर्बादी अवश्यंभावी है। अब इसका एक हिस्टोरिकल परिप्रेक्ष्य है। वो परिप्रेक्ष्य क्या है? वो परिप्रेक्ष्य है आजीविक, आजीविक दर्शन। सबने सुना है जैन के बारे में, जैन धर्म के बारे में, सबने सुना है बौद्ध धर्म के बारे में, आजीविक दर्शन के बारे में किसी ने नहीं सुना। ये समकालीन थे महात्मा ये जो जैन थे मुनि अपने महावीर के, महावीर के समकालीन या मित्र कह लें या कोई तो उनके शिष्य कहते हैं, क्योंकि वो समाप्त हो चुका है, वो सेक्ट ही समाप्त हो चुका है जो उस समय में सबसे बड़ा सेक्ट था। आपको मैं बता दूं कि अशोक और ये जो मौर्य साम्राज्य हुआ है उसके जो राजा थे उनको, वो एक दो राजा तो आजीविक जो धर्म कह लीजिए या संप्रदाय कह लीजिए, वो उसके सबसे बड़े पोषक थे। इसकी जो शुरुआत हुई थी वो गोशाला मखली पुत्र, अब इसके अलग अलग नाम मखली पुत्र या जो भी इनको कह लें, और ये महावीर के समकालीन थे और ये इन्होंने शुरुआत की थी आजीविक दर्शन की। अब ये जो आजीविक दर्शन है, इसका जो सेंट्रल बिलीफ था, सेंट्रल बिलीफ इसका ये था कि Ajivika central belief was that absolutely everything is predetermined by fate और नियति, hence human action has no consequences one way और द अदर. अब ये पूरे के पूरे फेटलिस्ट थे, यानी भाग्यवादी जो हम लोग कहते हैं ना, जो भी है ऊपर लिखा हुआ है, किस्मत में जो लिखा हुआ है, वो बेसिकली वो जो डीएनए है वहीं से आ रहा है। तो भारत के अंदर तीन दर्शन थे जो हिंदू के ही, हिंदू धर्म से ही, चूंकि सनातन क्या क्या अंतर है सनातन में और बाकी में क्या अंतर है? वो कहते हैं there is a god upstairs, कोई अल्लाह कहता है, कोई गॉड कहता है, वो क्राइस्ट को कहता है कि गॉड ने अपना बेटा भेजा, और ये जो मोहम्मद को भेजते हैं कि उसने अपना आ, क्या बोलते हैं उसको, आ, जो लास्ट प्रॉफिट प्रॉफिट भेजा। तो हमारे यहां ये सब ऐसा कुछ नहीं है। हमारे यहां क्या, अहम ब्रह्मो अस्मि, मैं भगवान हूं। क्रिएटर, मैं बहुत बार बोल चुका हूं इस चीज को कि creation is part of creator. तो अपना सनातन ये कहता है कि you have to seek, you have to go inside, जबकि ये आउटसाइड की बात करते हैं। अब ये दुनिया एक तरह से उस तुलना में देखें तो आज की तारीख में ये दुनिया अभी भी बहुत इमेच्योर है। It's a completely immature world. अरे आधी दुनिया, एक, एक अरब सौ अरब से ज्यादा लोगों, सौ करोड़ से ज्यादा लोगों को एक बहत्तर हूर का सपना दिखाया जाता है, इस दुनिया में कुछ नहीं रखा है, जो है वो पृथ्वी पे, और उसमें पागल होना है, तो ये तो बेवकूफ लोग हैं भाई। इसका कोई मतलब बनता है? या फिर वो क्रिश्चियनिटी में ही ये मरने के बाद ये जन्नत, अरे भैया आज तक, आज तक कोई की बताया, कोई प्रूफ, इतने साइंस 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 की बात करते हो, कोई भी साइंटिफिक प्रूफ कुछ भी ऐसा, बस वहां एक किताब में लिख दिया गया और उस किताब में तो ऐसा कुछ लिखा हुआ है, उसको फाइन फाइन करो तो देख लो आप, तो फिर आप बनोगे तालिबान, फिर आप बनोगे वो हूती, और बाकी जो पूरी दुनिया में हो रहा है। बेसिकली अभी भी आज हम लोग 2024 में हैं, ये चौबीसवां सौ साल जो है क्राइस्ट का या चौदह सौ साल जो है इस्लाम का, अभी भी जो ये डेवलपमेंट है ये पूरा नहीं हुआ है। और इसका सबसे बड़ा कारण है, आप देख लीजिए, बिहार में लालू यादव ऐसा लंपुन टाइप अपनी बीवी को बना देता है चीफ मिनिस्टर, वो भी नेता हो जाती है। अभी नौवीं पास को डाला हुआ है, वो नेता हो गया है। ये अखिलेश यादव ऑस्ट्रेलिया से पढ़ा हुआ, चार लाइन अंग्रेजी नहीं बोल पाता है, क्या कैसा भुसकोल स्टूडेंट रहा होगा। और ये सब बकवास करते हैं, दुनिया का जाति पूछ रहे हैं, वहां तुमने जाति कैसे पूछ लिया? अरे तुम चलते फिरते उठते बैठते लोकसभा में आपने सभी देखा होगा। तो इतना ज्यादा दोगलापन, और ये नेता हैं हमारे, इनके लाखों फॉलोअर्स हैं, बल्कि करोड़ों वोटर्स हैं, सबके सब बेवकूफ है भाई। यानी कि अपने यहां मैच्योरिटी तो अभी तक आई नहीं है। ये समाज अभी भी उसी दौर से गुजर रहा है। अब ये पता नहीं 500 साल बाद होगा, हजार साल बाद होगा, कहना मुश्किल है। लेकिन जब मैं इस भारतीय समाज को अभी मैं जब मैं रीड कर रहा हूं, या इवन फॉरेन में भी, अभी तो, तो यूएस में भी, यूएसए में भी वही में दिख रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि इस समाज को मैच्योर कौन करेगा? इस समाज को मैच्योर वो करेगा जो sick, who are the seekers, जो अपने अंदर उतर के, अपने अंदर की बातों को जान के फिर जीवन दर्शन को बाहर निकालेगा। और वो क्षमता किसमें है? तो वो वेद में है। वो क्षमता किसमें है? तो वैदिक सिविलाइजेशन में है, जो हजारों साल से चला रहा था। मैं बार बार कहता हूं, जैसे मैं मैक्सिको गया था और मैक्सिको में आप देखेंगे sun temple, moon temple, Africa के बहुत सारे देशों में वो अपना शिवलिंग निकल रहा है, या वियतनाम में आप जाएं तो वहां गणेश का ये निकल रहे हैं। यानी कि ये सनातन, ये हिंदू धर्म पूरी दुनिया में था, और इस सनातन और हिंदू धर्म की ही क्षमता थी कि इसने हर तरह के सेक्ट को आत्मसात किया, जिसकी जो क्षमता, यदि कोई कहे कि मैं धर्म नहीं मानता हूं, आप भी हिंदू हो, जो धर्म मानते हैं आप भी हिंदू हो, आप पूजा पाठ करते हो आप भी हिंदू हो, आप गाना भजन करते हो आप भी हिंदू हो। आप अभी मैं जैसे वहां था हरे रामा हरे कृष्णा सोसाइटी में, वहां लंदन में, तो लंदन में बल्कि मैंने तो बहुत सारे उस समय पोस्ट भी डाले हुए थे, लाइव भी में हुआ था। तो वो जो हरे रामा हरे कृष्णा सोसाइटी का इस्कॉन का जो लिस्ट निकला, तो वो लोग पकड़ पकड़ के वहां बार था बहुत सारा, वो सोहो, वो ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट सबसे लंदन का मेन जो मार्केटिंग है ऑक्सफोर्ड स्ट्रीट है, तो वहां से सोहो का निकलता है, और सोहो के साथ ही वो हरे रामा हरे कृष्णा सोसाइटी यानी कि इस्कॉन का मंदिर है। तो वहां से वो रैली निकली। तो अभी तक तो मैं टीवी वगैरह में देखता था, तो वहां फिर मैंने देखा कि अब वो जो दारू पी रहे हैं, बियर पी रहा है, उसको भी पकड़ के हरे रामा, तो वो लोग हरे रामा दारू हाथ में लिए हुए हरे रामा हरे कृष्णा, हमें कोई आपत्ति नहीं है भाई। सिगरेट धूक रहा है हरे रामा हरे कृष्णा, हमें कोई आपत्ति नहीं है भाई। एकदम जो कुछ एकदम मांसाहारी नहीं है, बहुत ही सात्विक है, वो भी हरे रामा हरे कृष्णा, हमें कोई आपत्ति नहीं है भाई। उनकी तरह नहीं कि ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, ये नहीं, कुछ नहीं। बेसिकली हम लोग जो जीवन है जो आयु है इस मानव की, तो इस जो कालखंड है जीवन का, अभी आप ये देखो कि आखिर हम लोग ये फिलोसफी के ऊपर क्यों जाते हैं? फिलोसफी के ऊपर इसलिए जाते हैं कि चलता फिरता हंसता खेलता बोलता आदमी एकदम से मरता है, उसके बाद कुछ भी नहीं, खत्म, लोग जला देते हैं, ये करते हैं। तो लोगों को ये बड़ा अच्छा लगता है कि ये क्या हो रहा है, ये क्या चीज है कि जो आदमी अभी हंस खेल रहा था, अभी बातचीत कर रहा था, सब कुछ ठीक ठाक था, अचानक से लेट गया, खत्म है भाई। तो वो सोचने को बाध्य करता है कि ये जीवन क्या है और ये जीवन क्या है, और उसी चक्कर में ये इतने सारे धर्म, इतने सारे सेक्ट, इतने सारे। तो now coming back to this कि unlimited tolerance means end of tolerance, intolerant will take lead and finish tolerant people, जो कि अभी हो रहा है। चूंकि सनातन बहुत ही टॉलरेंट है, जो सिखाया जाता है हिंदू, ये जो बेवकूफ क्या नाम है इसका, राहुल, वो कर रहा था कि हिंदू हिंसा नहीं करता, वो ये नहीं कह रहा था कि मुस्लिम हिंसा करता है, वो ये नहीं कह रहा था कि इस्लाम के नाम पे लाखों को लोगों को मारा जा रहा है या लाखों लोगों को मारा गया है, और विद इन इस्लाम भी इतने लोगों को वो नहीं चर्चा करता डर के मारे। इमेच्योरिटी है। अब ऐसे ऐसे इमेच्योर यदि आपके लीडर होंगे, इसका मतलब आप क्या हैं, आपका समाज क्या है, आपका देश क्या है, आपकी राजनीतिक एक्चुअली परिवेश क्या है, यानी कि हम उतने मैच्योर नहीं हुए हैं। और इसी इमेच्योरिटी का फायदा जो 2008 ईस्वी मुझे कहा था कि सेकेंड वर्ल्ड वार में यदि हारा तो सनातन हारा। और यही वजह है कि जब ब्रिटिश के, कहना नहीं चाहिए, लेकिन जो ब्रिटिश के एजेंट गांधी जी, वो उसके आदमी थे, नेहरू को बनाने के पीछे था कि उनको अपने मास्टर्स का आदेश था कि नेहरू को बनाना है, बनना तो पटेल को था, कांग्रेस का सपोर्ट पटेल को था। और ये जो अपने को वो स्वयं काला अंग्रेज कहते थे, बहुत बार मैं I am an accidental Hindu, मैं इससे, मैं तो अंग्रेज हूँ या तो मैं तो मुस्लिम हूँ, पता नहीं क्या क्या उनका हिंदू धर्म के प्रति जो नफरत था। तो अंग्रेजों को भी जो सबसे बड़ा दुख था इसी बात का कि ये हिंदुइज्म खत्म क्यों नहीं हो रहा, मुस्लिम को सबसे बड़ा प्रॉब्लम कि ये हिंदुइज्म खत्म क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि ये ठीक उलट है, उनकी सोच, उनकी विधा, उनकी फिलॉसफी इसके ठीक उलट है। और वो जो रास्ता है, सनातन जो रास्ता आपको दिखला रहा है, वो रास्ता जीवन का है, जीवन के आनंद का है, जीवन को जानने का है, और वो यही लड़ाई है। इसीलिए सेकंड वर्ल्ड वॉर यदि जर्मनी जीता होता तो सुभाष चंद्र बोस होते, सुभाष चंद्र बोस होते तो वो फैक्ट्स पे जाते। उस समय में संभव है कि इस देश की स्थिति कुछ और होती। ये जो मुस्लिम तुष्टिकरण के नाम पे जो सत्यानाश चल रहा है, जो सत्यानाश हो रहा है, और मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है कि मोदी जी भी तकरीबन उसी बहकावे में हैं।
पता नहीं ऐसा क्या है कि प्रधानमंत्री बनने के बाद हर कोई यहाँ नेहरू बनना चाहता है। तो जो चर्चा मैं कर रहा था आजीविक दर्शन का, और उस दर्शन में ये फेटलिज्म था, यानी कि जो कुछ भी करता है वो ऊपर से होता है। जैसे ये ऊन का एक गोला होता है या धागा का गोला आपने देखा है, तो उनका सिद्धांत ये है कि आप उस धागे को खोलते जाओ, खोलते जाओ, खोलते जाओ, खोलते जाओ और अंत में खत्म होता है। जीवन ठीक इसी तरह है, वो एक ऊन के गोले की तरह है, यानी कि पहले से सब कुछ प्री डिटरमिन्ड है, बस उसको खुलते जाना है और अंत में जब वो पूरा खुल जाता है तो जीवन की समाप्ति हो जाती है, यानी आपको कुछ करना नहीं है। तो इस ये जो फिलॉसफी थी लाइफ की, इसमें क्या हो गया कि ज़्यादातर लोग अकर्मण्य हो गए, यानी कि कुछ कर ही नहीं रहे। उनको तो जो भी होना है वो तो उनको आके मार रहा है, उनके मुंह में थूक रहा है इस्लामिस्ट और उनसे जजिया कर ले रहा है, बोलते भगवान की भगवान का लिखा हुआ है। उनकी पत्नी को उठा के ले गया, ये तो ईश्वर का लिखा हुआ था। उनकी बेटी को का बलात्कार हो रहा है, ये तो ईश्वर का लिखा हुआ था। तो ये जो आजीविक जो सेक्ट था, चौदहवीं शताब्दी आते आते बर्बाद हो गया, खत्म हो गया। अब इसका नाम भी नहीं है, कोई जानता भी नहीं है। तो हमारे सामने सिर्फ 800 साल पहले आज जैन हैं, बौद्ध हैं, इस्लाम है, क्रिश्चियंस हैं, हिंदू हैं, लेकिन आजीविक नहीं हैं। आजीविक सबको मार दिया गया, वो खत्म हो गए। और अब इसी सनातन और हिंदुइज्म को ये जो डीएमके स्टालिन का बेटा कह रहा था कि हमें इस सनातन को खत्म करना है, ये सनातन जॉन्डिस है तो पीलिया है तो ये है तो वो है, वो उसी क्रम का हिस्सा है। क्योंकि आजीविक जो अपना बहुत बड़ा सेक्ट था हजारों साल का, उसको इन लोगों ने कंप्लीटली तहस नहस कर दिया, मार दिया, खत्म कर दिया। तो अब ये सनातन को टारगेट कर रहे हैं और इस सनातन से इनको डर इसी बात का है कि सनातन इनको कॉन्ट्राडिक्ट करता है। इसीलिए जब आप सनातन पर वापस जाएंगे तो हजारों साल से हम लोग प्रकृति की गोद में बहुत ही अच्छी जिंदगी जी चुके हैं। भारत पूरी दुनिया का जो उसका जीडीपी था वो 27 परसेंट तक था, क्योंकि आज थोड़ा लंबा हो गया। तो अब हमें इसको ठीक करने की ज़रूरत है। यहाँ पे मैं एक बात कहूँगा कि अभी चंद्रबाबू नायडू आंध्र प्रदेश में जो उन्होंने स्टेप लिया है, मैं उसका पूर्ण समर्थन करता हूं और पूरे देश में इसको पालन करना होगा, क्योंकि वैदिक सिविलाइजेशन का जो रिवाइवल है वो इसी तरह होगा। चंद्रबाबू नायडू ने जो अभी घोषणा की है कि वो हर मंदिर को 10 लाख देंगे। मंदिर सिर्फ मंदिर नहीं होता है, हमारे यहाँ मंदिर हमारे बुजुर्ग लोगों का, हमारे वृद्धाश्रम भी आप कह सकते हैं, उनके इकट्ठा होने का, उनके एक होने का, वहाँ पे डिस्कशन होने का, शाम के जो भजन होता है और वहाँ पे भोजन भी मिलता था, तो भजन और भोजन का सेंटर होता था।
तो इसीलिए मंदिर को जिला के रखना, मंदिर बनाना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ वहाँ पूजा पाठ के लिए नहीं, सामाजिकता के लिए, इसी वैदिक सिविलाइजेशन को जिलाने के लिए। तो चंद्रबाबू नायडू ने जो 10 लाख रुपए की घोषणा की है कि हर मंदिर को देंगे, उसका मैं हार्दिक समर्थन करता हूँ। दूसरी जो घटना उन्होंने ये बात की है, आप ये इमाम मुल्ला मौलाना को पैसा दे के वो सिखा रहा है कि वो काफिर है, उसको मारो, उसका धर्म परिवर्तन करो, उसको ये करो, लर्न जिहाद, लव जिहाद, ये फालतू, और फिर उसको बात का उसको आप पैसा दे रहे हो। यहाँ पुजारियों को जो पंद्रह हजार रुपया महीना देने की बात की है चंद्रबाबू नायडू ने, शानदार, शाबाश। उन पुजारियों का सिलेक्शन जाति के आधार पर नहीं होना चाहिए, जिनको वेदों का ज्ञान है, जो संस्कृत का ज्ञान है, जो हमारे सनातन को समझते हैं। यदि सही ढंग से सिलेक्शन हो और उनको तनख्वाह दिया जाए, उनकी आजीविका सुरक्षित हो, ये बहुत बड़ा कदम उठाया है चंद्रबाबू नायडू ने। तीसरा उन्होंने कहा है, जो तिरुपति में नाई हैं उनको अढ़ाई हजार रुपया, पच्चीस हजार महीना, पच्चीस हजार महीना नाई को, ये बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो बाल काटने सैलून का टोटल मुसलमानों ने कब्जा कर लिया है, कहीं ठाकुर नहीं दिखता। वो हमारा एक दोस्त भी ठाकुर है, वो सब सबको सब नौकरी चाहिए। अब वो सब वो जो आरक्षण आरक्षण मैंने बताया ना कि सनातन को समाप्त करने का जो सबसे बड़ा इंस्ट्रूमेंट है वो आरक्षण है। इन लोगों ने देखा कि सारा पोस्ट तो ये ब्राह्मण <coughs> और ये अपर कास्ट ले रहे हैं, तो उसमें आरक्षण चाहिए। तो इनका जो अपना हुनर था, जो सोनार था, वो सोना का काम जो इतना बड़ा पैसा बनाने वाला, वो काम छोड़ के वो नौकरी पे गया। जो हजाम था, नाई था, जो आज की तारीख में बहुत अच्छा उसके पास सच पूछिए तो अपने कमाई का साधन है, वो छोड़ के वो भी नौकरी के पीछे गया। जो लोहार है, लोहा का काम छोड़ के नौकरी पे गया। बढ़ई है, बढ़ई का काम छोड़ के नौकरी पे गया। जिसका जो काम था, जो घड़िया, जो एक प्रोफेशन, जो आज हम लोग प्रोफेशनल कोर्स और ये करते हैं, वो तो हमारे वो निहित था और इसका जन्म से कोई मतलब नहीं था, वर्ण था, ये कर्म के आधार पे था। और उसको इस्लाम वालों ने, वो नौकरी पे नहीं जा रहे हैं, वो आपके जो बॉर्डर एरिया है उसको पकड़ रहे हैं, वो एक एक जो पंक्चर वाला जो पकड़ा हुआ है उन्होंने उन्होंने नाई का काम पकड़ लिया, लोहे का काम पकड़ लिया, कारीगरी का काम पकड़ लिया। मैंने अभी पिछली बार आपको एग्जाम्पल दिया था कि एक कश्मीरी भाई जिनको वहीं के मुसलमानों ने भगाया और यहाँ पे बेचारे का काम था तो सारे मुसलमान को भर्ती किया, बाद में उसका पैसा वैसा लेके भागा, वो अलग बात है। तो कहने का मतलब ये है कि इस परिवेश, समाज और देश और उससे भी बड़ा सिविलाइजेशन, इसको बचाने का एक ही तरह का तरीका है। We will have to go back to our Vedic way of life. हमें अपने वेद की तरफ वापस लौटना होगा, हमें अपने संस्कारों की तरफ वापस लौटना होगा, हमें कहीं ना कहीं उन चीज़ों को पुनर्जीवित करना होगा। और वेद शिक्षा के लिए जो चंद्रबाबू नायडू ने जो स्कॉलरशिप तीन हज़ार स्टाइपेंड रखा है, तो ये पूरे देश में लागू हो, इसका मैं डिमांड करता हूँ। हर मंदिर को पैसा दिया जाए ताकि वो मंदिर एक सेंटर बने, हमारे वैदिक सिविलाइजेशन के प्रचार प्रसार, हमारे बूढ़े लोगों का, हमारे जितने पंडित हैं उनकी जीविका सुरक्षित की जाए। पंडित मतलब कोई मतलब नहीं कि ब्राह्मण से, मैं स्वयं अब क्या, मैं तो सच पूछिए तो मैं तो बनिया हूं, मैं बार बार कहता हूं, मेरे पिताजी ने भले ही मुझे जन्म दिया लेकिन मैंने सीखा पी के गुप्ता से। आज मेरी बहू, अभी मैंने मैंने चर्चा की और मुझे शायद पूरी पृथ्वी पे इससे अच्छी बहू नहीं मिल सकती थी, वो तो गुप्ता है। मेरी, मेरे चार भांजे ने शादी की है, एक ने केरालियन से शादी की है जो फर्स्ट क्लास डेनमार्क में इतना खुश है, जो एक ने अग्रवाल शादी की है जो ऑस्ट्रेलिया में खुश है। मेरा बड़ा, जो सबसे बड़ा भांजा अभी मैं बॉम्बे में था वहाँ पे, उसने हमारे नेपाल और से किया है, वो सबसे ज़्यादा खुश है। तो ये कोई धर्म और ये सब में कुछ नहीं मानता, कोई जाति पाति नहीं मानता। और हम लोगों ने, कहते हैं ना, हम लोगों ने इसको प्रूव किया है, मेरे परिवार ने इसको प्रूव किया है और बड़े बहुत गर्व है हमें इस बात के ऊपर। जाति कर्म के आधार पे है, जन्म के आधार पे नहीं है। और हमें इन चीज़ को जीवित करना है। आज थोड़ा लंबा खिंच गया, थोड़ी देर से शुरुआत हुई थी, माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये नया स्टूडियो दिल्ली का, अगले सप्ताह पता नहीं मैं जहाँ भी रहूँगा, तो दिल्ली में जब रहूँगा तो ये स्टूडियो स्थापित हो गया। मेरा बेटा कह रहा है कि वो अहमदाबाद में भी करेगा, दिल्ली वहाँ बॉम्बे में भी करेगा, देखते हैं। तो जहाँ जहाँ मौका मिलता है आप लोगों से बस मैं मुखातिब होता रहूँगा। प्रयास करें कि हम अपने धर्म को समझें, ये बाकी चीज़ें चलती रहेंगी। रोजी रोटी दैट you आपका, आपकी वो आ, पहला कर्तव्य है आपका, लेकिन उसके साथ ही साथ आप कौन हैं, आप क्या हैं, आप अपने सिविलाइजेशन को कैसे जीवित रख सकते हैं, और जीवित रखने की क्षमता, पूरी पृथ्वी को एक करने की क्षमता, पूरे पृथ्वी में शांति की क्षमता बस एक वैदिक सिविलाइजेशन के अंदर हमारे सनातन में है, हमारे हिंदू धर्म। आज बस इतना ही। Thank you, thanks a lot. कौन सा कहाँ से करना, चलो ये।